Good evening friends, welcome back on my channel mentor99 में आपका स्वागत है। हम लोग kvs pgt के लिए देखेंगे N C N C R T based expected question 2023 के लिए, ठीक है। ये रिलेशन फंक्शंस है, सेट थ्योरी का जो सीरीज था वो कंप्लीट हो गया है। हम लोग आज से स्टार्ट करेंगे रिलेशन फंक्शन, ठीक है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग आज का देखेंगे फ्रेंड्स। आज का क्वेश्चन है first, if A equal to this one, ठीक है, minus one one minus one two three and B equal to one three, then determine A B इसमें से क्या होगा, ठीक है। पहला हम लोग को दिखाना है ये, सेकंड दिखाना ये, थर्ड ये, फोर्थ ये, ठीक है। तो ये जो है आपका क्वेश्चन है, फर्स्ट में हम लोग देखेंगे क्या है, ए इंटू बी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम लोग इसको लिख लेंगे। तो यहाँ से देखिए इसके साथ ये सीरीज ये बनेगा माइनस वन और वन का, फिर बन जाएगा आपका माइनस वन और थ्री का, फिर किसके किसके साथ बनेगा तो टू और वन का बनेगा, फिर टू और थ्री का बनेगा, और थ्री और वन का बनेगा, और फिर थ्री और थ्री का बनेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इतने सारे एलिमेंट आपको यहाँ पे बनेंगे, तीन तीन छः बनेंगे, ठीक है, थ्री और थ्री सिक्स बनेंगे, ठीक है। अब दूसरा है आपका, यहाँ पे देख सकते हैं B into A, B into A, ठीक है। तो इसमें भी हम लोग ऐसा ही कुछ करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बी, बी में क्या है, वन है, वन है, ठीक है, माइनस वन है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए वन और टू, फिर यहाँ पे वन और थ्री, ठीक है फ्रेंड्स। फिर यहाँ पे देखेंगे हम लोग थ्री माइनस वन, राइट। फिर देखेंगे थ्री टू, फिर देखेंगे थ्री थ्री, ठीक है फ्रेंड्स। तो इतना सारा आपका एलिमेंट्स आएंगे। अब देखेंगे हम लोग थ्री बी इंटू बी, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हो जाएगा आपका बी इंटू बी, देख सकते हैं आप। तो वन वन आएगा और वन थ्री आएगा, फिर आएगा क्या, थ्री <clears throat> आपका आ जाएगा और थ्री वन आएगा और ये आ जाएगा थ्री थ्री आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे आ जाएगा इसमें फोर एलिमेंट्स, राइट। फिर यहाँ पे देखेंगे फोर में A into A, A into A friends, right. तो ए इंटू ए में क्या है फ्रेंड्स, ए इंटू ए में देखिए माइनस वन और वन, ठीक है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं माइनस, माइनस वन टू, फिर देखेंगे माइनस वन और थ्री, फिर यहाँ पे देखिए आप माइनस वन हो गया, अब टू टू और टू थ्री, ठीक है फ्रेंड्स। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं फिर यहाँ पे हम लोग ले सकते हैं, आप इसको देखिए यहाँ पे थोड़ा सा इसको हम चेंज करेंगे, यस। अब यहाँ पे हम लोग करेंगे क्या, यहाँ पे हम लोग लेंगे टू माइनस वन, टू, फिर टू लेंगे और टू और थ्री लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। फिर three into minus one, three into two और थ्री इंटू थ्री, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे अब क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है कि x जो है बिलोंग्स टू एन है, ठीक है, नेचुरल नंबर, ठीक है फ्रेंड्स। और x जो होना चाहिए वो थ्री से छोटा होना चाहिए। Q में देखिए x जो है इक्वल टू ग्रेटर देन और इक्वल टू टू होना चाहिए, ठीक है। X जो है लेस देन और इक्वल टू टू होना चाहिए और x belongs to W means ये होगा आपका। तो x equal to हम लोग पहले यहाँ पे एलिमेंट लिख लेंगे, ठीक है। तो एलिमेंट हम लोग यहाँ पे क्या ले लेंगे, जैसे n, हाँ n है तो n जो है आपका x जो है छोटा है तो वन और टू लेंगे, ठीक है। और w equal to हम लोग क्या ले लेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे वन ले लेंगे, टू ले लेंगे और जीरो भी आएगा इसमें, होल नंबर है ना, तो जीरो भी आएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा। अब हम लोग को लिखना है p union q और ये बराबर हम ले लेंगे, ये हो जाता है p के लिए, ये किसके लिए है, p के लिए, और ये है q के लिए, ठीक है। P union q, तो p union q में क्या आ जाएगा, p union q में आ जाएगा आपका ये वाला, हम लोग थोड़ा सा अच्छे से कर लेंगे इसको, ठीक है। X such that x is less than three where x belongs to n, ठीक है। Q जो है आपका x x to x belongs to W, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ पे, अब इसका एलिमेंट क्या हो जाएगा, वन और टू हो जाएगा, और इसका एलिमेंट होगा जीरो वन और टू, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप पी यूनियन क्यू, तो पी यूनियन क्यू में क्या आएगा, ये जीरो आ जाएगा, वन आ जाएगा, टू आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं पी इंटरसेक्शन क्यू, तो इंटरसेक्शन में जो मिलता है उसी को हम लोग लिखते हैं, तो वन और टू हो जाएगा। अब हम लोग को क्या दिखाना है, ये दिखाना है यहाँ पे P union Q bracket multiply P intersection Q, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं zero one two into हो जाएगा यहाँ पे वन और टू, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, वन हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। फिर हो जाएगा क्या, यहाँ पे zero two zero three zero, फिर हो जाएगा यहाँ पे वन वन हो जाएगा, वन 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 वन, फिर वन टू वन, फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा टू वन, ठीक है। और ये हो जाएगा आपका टू वन और टू टू, ठीक है फ्रेंड्स, ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम लोग थ्री देखते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री आपका क्या है, क्वेश्चन नंबर थ्री आप देख सकते हैं कि ए इक्वल टू जो है आपका दिया हुआ है, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, x x such that belongs to W, जहाँ पे क्या है x जो है छोटा होगा टू से, और b कितना है आपका फ्रेंड्स, तो b है x such that x belongs to N natural number, यहाँ पे x जो है वन से बड़ा है और फाइव से छोटा है, ठीक है। और c क्या है friends, three into five, three is to five, three और फाइव है, ठीक है। तो इसका एलिमेंट क्या हो सकता है, इसका एलिमेंट जीरो और वन होगा, और इसका एलिमेंट क्या होगा, तो इसका एलिमेंट टू होगा, थ्री होगा और फोर होगा फ्रेंड्स। तो हम लोग पहले निकाल लेंगे बी क्या है यहाँ पे, तो इसमें से हम लोग लिखेंगे बी इंटरसेक्शन सी। तो बी इंटरसेक्शन सी में आप देख सकते हैं थ्री कॉमन है केवल, तो इसमें हम लोग लिखेंगे थ्री, ठीक है फ्रेंड्स। अब यहाँ पे देखिए, आ, अब हम लोग क्या करेंगे, यूनियन भी हम लोग फाइंड कर लेते हैं, ठीक है। बी यूनियन सी, तो बी यूनियन सी में कॉमन जो है उसको लिखेंगे ही लिखेंगे, और जो नहीं भी है उसको भी हम लोग क्या करेंगे, लिख लेंगे। तो बी यहाँ पे देख सकते हैं A into A into B intersection C है, तो इसके इसका एलिमेंट क्या है, जीरो और वन है, इंटू इसका एलिमेंट क्या है, इसका एलिमेंट है आपका इन थ्री एलिमेंट, ठीक है। इसको हम लोग लिखेंगे जीरो थ्री, ठीक है। फिर लिखेंगे यहाँ पे वन और थ्री लिखेंगे, ठीक है, वन और वन और थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे क्या होगा, ये हो गया। अब ये फर्स्ट का हो गया आपका फ्रेंड्स, और ये सेकंड का। सेकंड में क्या लिखेंगे हम लोग, A intersection in B union C. तो यूनियन वाला एलिमेंट यहाँ पे एक क्या है, जीरो और वन है, ठीक है। और यहाँ पे क्या होगा आपका, तो यहाँ पे है टू थ्री फोर और फाइव। इसको करेंगे तो ये आपका मिल जाएगा जीरो टू, ठीक है, zero three zero four zero five, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे देखिए वन और टू, वन और थ्री, वन और फोर, वन और फाइव, ठीक है, ये हो गया आपका, ठीक है, ये दोनों आपका बन गया। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे अब question number four. Question number four है कि find each of the following, ठीक है, तो इसको हम लोग फाइंड करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स, ये हम लोग इसको सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर को, फर्स्ट का, ठीक है। तो चलिए सॉल्व करते हैं इसको हम लोग। यहाँ पे देख सकते हैं two A plus B comma है A minus B equal to कितना है आपका, ये ब्रैकेट में ले लेंगे हम लोग इसको, तो ये है एट कॉमा थ्री, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे two A plus B equal to eight लिखेंगे और A minus B equal to three लिखेंगे। अब यहाँ से ए का वैल्यू फाइंड करेंगे तो थ्री प्लस बी हो जाएगा, ठीक है। तो इसका वैल्यू हम लोग इसमें पुट कर लेंगे, किसमें पुट करेंगे, इसमें पुट करेंगे। तो टू यहाँ पे लिखेंगे टू और यहाँ हो जाएगा थ्री प्लस बी और plus B equal to eight हो जाएगा फ्रेंड्स। यहाँ पे देख सकते हैं ये सिक्स हो जाएगा, ये two B plus B equal to eight और ये हो जाएगा three B equal to eight minus six equal to two और ये हो जाएगा B equal to two by three, ठीक है फ्रेंड्स। अब यहाँ पे देख सकते हैं ए का वैल्यू हम लोग यहाँ पे फाइंड करेंगे, तो ए का वैल्यू फाइंड करने के लिए हम लोग यहाँ बी का वैल्यू पुट कर लेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा थ्री और प्लस टू बाई थ्री, तो ये अलेवन बाई टू हो जाएगा, ठीक है, अलेवन बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है, ए इक्वल टू, तो ए इक्वल टू हो जाएगा अलेवन बाई थ्री और बी इक्वल टू हो गया टू बाई थ्री, ठीक है फ्रेंड्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू है। क्वेश्चन नंबर टू के लिए हम कलर चेंज कर लेंगे, ठीक है। तो ए बाई फोर कॉमा है आपका a minus two b equal to है जीरो और ये है सिक्स प्लस बी, ठीक है। तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। A by four equal to zero, तो ए इक्वल टू कितना आ गया, जीरो आ गया, ठीक है फ्रेंड्स। अब यहाँ पे दूसरा देखेंगे, माइनस बी इक्वल टू कितना हो जाएगा, टू बी इक्वल टू हो जाएगा सिक्स प्लस बी, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखते हैं ए का वैल्यू कितना हो गया आपका, यहाँ से हम लिख लेंगे और ये हो जाएगा two b equal to six plus b, ठीक है। तो इधर करेंगे ये थ्री बी हो जाएगा और ये हो जाएगा सिक्स, तो बी इक्वल टू कितना होगा माइनस टू, ठीक है फ्रेंड्स। इक्वल टू कितना हो गया माइनस टू। चलिए ये बन गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं फ्रेंड्स, लाइक शेयर करते जाइए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ए इक्वल टू इतना दिया है, एस इक्वल टू इतना दिया है, then find the order which satisfy this one, ठीक है। तो X Y belongs to A, ठीक है, X Y belongs to A, तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग। तो एक्स प्लस पहला क्या है कि ए बराबर आपका दिया है वन टू थ्री फोर और फाइव दिया है, बी इक्वल टू दी बी नहीं है, इसमें एस दिया है। तो एस में क्या है, एस का एलिमेंट आप देख सकते हैं एक्स और वाई है, such that x belongs to A और वाई बिलोंग्स टू ए, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसमें क्या होगा कि एक्स ए में बिलोंग कर रहा है और वाई भी ए में बिलोंग कर रहा है, और जहाँ पे क्वेश्चन फर्स्ट दिया यहाँ पे सॉल्व करना है कि x plus Y जो है वो दोनों को सम कितना होना चाहिए, तो यहाँ पे होना चाहिए कितना, यहाँ पे होना चाहिए फाइव, ठीक है। तो ये से ऐसे ऐसे एलिमेंट एक्स वाई का लेना है जो दोनों को क्या करना है कि दोनों का सम फाइव आएगा। तो पहला देख सकते हैं हो सकता है ये एलिमेंट होगा वन फोर, ठीक है। फिर क्या होगा टू और थ्री होगा, ठीक है फ्रेंड्स, टू और थ्री होगा। फिर यहाँ पे क्या, फिर यहाँ पे देखते हैं आप टू थ्री, फिर यहाँ पे देखते हैं फोर वन, ठीक है, फिर यहाँ थ्री टू, ठीक है। तो इतने सारे इसमें आएंगे, ठीक है, और ये हो गया। नेक्स्ट हम लोग देख सकते हैं अब ये हो गया आपका पहला, ठीक है। दूसरा में क्या क्या आएगा, तो x plus Y एक करेंगे तो x plus ये होगा फाइव से छोटा, फाइव से छोटा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या क्या होगा फाइव से छोटा, तो वन थ्री हो सकता है, फिर यहाँ पे वन और टू हो सकता है, ठीक है, फिर यहाँ पे हो सकता है टू और टू हो सकता है, ठीक है, फिर यहाँ पे और थ्री और वन हो सकता है, वन और टू और वन हो सकता है, ठीक है, फिर आपका ये हो गया फाइव, फाइव टर्म्स हो गए, ठीक है, यहाँ पे इतना होगा। नेक्स्ट हम लोग देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या है कि ये जो है एट से बड़ा होगा, एक्स प्लस वाई का सम जो है एट से बड़ा होगा, तो क्या क्या हो सकता है, तो आप देख सकते हैं फोर प्लस फाइव, ठीक है, और फाइव प्लस फोर, यही तो होगा फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, कहता है R X Y belongs to X Y such that X Y belongs to W X square plus Y square equal to twenty five, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स और वाई जो है वो बिलोंग कर रहा है किसमें, तो बिलोंग कर रहा है आपका डब्लू में। डब्लू मीन्स क्या हो सकता है इसमें, तो इसमें ये एलिमेंट हो सकता है आपका, आ, क्या क्या हो सकता है, एक डब्लू तो आप पता है कि जीरो से स्टार्ट होता है, वन टू थ्री फोर इस तरह से चलता रहेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ध्यान देना है कि एक्स और वाई का स्क्वायर का सम जो है वो ट्वेंटी फाइव होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग को रेंज पूछा है और डोमेन पूछा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो सेट बनेगा वो आपका बन जाएगा, किसका किसका बनेगा, जिससे स्क्वायर हम करके इसको हम लोग बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जीरो का अगर हम स्क्वायर करें, जीरो का और फाइव का, तब भी ट्वेंटी फाइव होगा। थ्री का स्क्वायर और फोर का स्क्वायर करेंगे तब भी होगा, फिर फाइव और जीरो करेंगे तब भी होगा, और फिर यहाँ पे हम फोर और थ्री करेंगे तब भी होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो डोमेन हो जाएगा आपका, डोमेन देख सकते हैं। तो डोमेन इसमें क्या क्या मिल रहा है आपको, जो कॉमन है देखिए, तो डोमेन क्या, तो डोमेन हो जाए जीरो थ्री फोर और फाइव हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब रेंज क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, रेंज जो हो जाएगा आपका, ऑर्डर यहाँ पे देख सकते हैं set of second element of order pairs in R. तो सेकेंड इसमें क्या है, सेकेंड वाले में आप देख सकते हैं, इसमें सेकेंड में क्या है, तो इसमें जो हो गया जीरो, यहाँ पे जीरो थ्री फाइव है ना, यहाँ पे ये होना चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका फोर फाइव थ्री और जीरो, ठीक है फ्रेंड्स, ये हो गया आपका रेंज। नेक्स्ट हम लोग देख सकते हैं question number seven. Question number if R one, R one यहाँ पे देख सकते हैं X Y such that y belongs to y equal to 2x plus 7, x belongs to R और माइनस x जो है equal to greater than minus five और less than equal to five होगा relation. Find the domain and range of R one, ठीक है। तो हम लोग इसको फाइंड करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो आर वन जो जो दिया है हम लोग उसको लेंगे। आर वन क्या दिया है, एक्स और वाई है, और वाई बिलोंग्स टू है two x plus seven where x belongs to R and minus five x belongs to five is a relation, then find the domain and range of R1। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग डोमेन लिखा लेंगे, ठीक है। डोमेन क्या क्या लिखेंगे डोमेन में ऑफ आर वन क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, तो ये हो जाएगा minus five x five x belongs to R friends, ठीक है, ये हो गया। तो इसमें लिखना है ये माइनस फाइव और फाइव हो जाएगा, ठीक है, ये क्लोज ये हो जाएगा माइनस फाइव टू फाइव, ठीक है फ्रेंड्स, ये होगा आपका डोमेन। जहाँ पे y equal, तो y equal to दिया है टू एक्स प्लस सेवन, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप माइनस लेते हैं, अगर two minus x equal to minus five लेंगे फ्रेंड्स, तो y equal to कितना हो जाएगा, two into minus five plus seven, ठीक है। तो ये हो जाएगा minus ten plus seven equal to three. X equal to अगर फाइव लेते हैं आप, तो y equal to क्या हो जाएगा, two into five plus seven equal to seventeen, ठीक है फ्रेंड्स, ये होगा सेकेंड, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसमें जो है ये क्या है आपका डोमेन हमने निकाला ये वाला, ठीक है, और ये रेंज आ गया, ठीक है। तो रेंज क्या हो गया यहाँ पे, range of R one equal to क्या हो जाएगा, तो आपका minus three belongs to Y and Y belongs to greater than, Y belongs to greater than equal to minus three और लेस देन इक्वल टू, ठीक है friends, where I is three और सेवन, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं question number, question number eight है R two this one. R two जो है फ्रेंड्स वो क्या है, एक्स और वाई, और ये बिलोंग्स करेगा एंड वाई आर इंटीजर्स, क्या है ये इंटीजर, ठीक है। तो इंटीजर्स है, और जहाँ पे क्या बोल रहा है यानी वाई बिलोंग्स टू जेड, यहाँ पे लिख सकते हैं ये बिलोंग कर रहा है जेड में, जहाँ पे क्या होगा square plus y square equal to हो जाएगा सिक्सटी फोर, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक्स अगर इक्वल टू जीरो लेते हैं, ठीक है, सम ऑफ स्क्वायर है, तो यहाँ पे ये भी हो सकता है का स्क्वायर प्लस माइनस एट का स्क्वायर, इसको करेंगे तब भी क्या हो जाएगा, ये सिक्सटी फोर ही आएगा। यहाँ पे लिख सकते हैं zero square plus plus minus eight का स्क्वायर, तभी रिजल्ट क्या आएगा, सिक्सटी फोर आएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो अगर एक्स जीरो लेते हैं आप, एक्स इक्वल टू जीरो लेते हैं, ठीक है, तो वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, सिक्सटी फोर हो जाएगा, सिक्सटी फोर। तो वाई का वैल्यू क्या हो जाएगा यहाँ पे, वाई इक्वल टू कितना हो जाएगा, वाई इक्वल टू हो जाएगा आपका माइनस एट, ठीक है। अगर माइनस एट लेते हैं अगर हम, तब क्या हो जाएगा, वाई इक्वल टू हो जाएगा आपका सिक्सटी फोर माइनस एट का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा जीरो। कहने का मतलब ये है फ्रेंड्स कि अगर अगर जे स्क्वायर एंड एट का स्क्वायर करते हैं, प्लस माइनस एट का स्क्वायर, तो ही ये रिजल्ट। तो अगर x इक्वल टू जीरो लीजिएगा और जीरो पुट कीजिएगा इसमें, जीरो स्क्वायर हो जाएगा और वाई स्क्वायर और इक्वल टू हो जाएगा सिक्सटी फोर, तो y इक्वल टू कितना आ जाएगा, प्लस माइनस एट आ गया। अगर x इक्वल टू एट लेते हैं या माइनस एट लेते हैं तो क्या हो जाएगा, y equal to, y equal to हो जाएगा सिक्सटी फोर माइनस एट का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ये भी हो जाएगा आपका कितना, ये हो जाएगा जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे जो हम लोग लिखे हैं कि are to जो है आपका क्या है, are two equal to क्या क्या मिला हमको, जीरो एट मिल रहा है और जीरो माइनस एट मिल रहा है, फिर मिल रहा है एट जीरो और माइनस एट और जीरो, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका कि आर थ्री जो है, ठीक है फ्रेंड्स, आर थ्री जो है वो क्या है यहाँ पे, और एक्स है, सच एक्स जो है मोड में है, है ना, और यहाँ पे एक्स जो है is a real number, ठीक है, हाँ रियल नंबर है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हम लोग इसको कर सकते हैं कि आर वो क्या है, आर है मतलब रियल है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं पॉजिटिव और हो सकता है यहाँ पे, चूँकि इमेज जो होता है, image of any real number, any real number under R three is positive real number और जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या range of R three equal to क्या हो जाएगा, आर प्लस यूनियन ये एलिमेंट हो गया जीरो, ठीक है फ्रेंड्स, और ये आप लिख सकते हैं जीरो और इन्फिनिटी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर टेन है, इसमें आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन है आपका